अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my YouTube channel. तो मैं आ गई हूँ आप लोग के लिए एक मज़ेदार सी रेसिपी लेके। तो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी mughlai mutton Akbari की रेसिपी, जो बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो mughlai mutton Akbari बनाने के लिए मैं सबसे पहले ले लूँगी खड़े मसाले। उसके लिए मैं ली एक दालचीनी, लौंग, एक बड़ी इलायची और काली मिर्च। ये एक मीडियम साइज़ का टमाटर काट ली थी। फिर मैं ली थी एक कढ़ाई, इसको मैं गर्म कर ली थी। फिर इसके अंदर मैं ऐड कर दी थी वन टेबल स्पून के करीब ऑयल। ऑयल ऐड करने के बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दी थी खड़े मसाले जो मैं आपको दिखाई थी। उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दी थी एक टमाटर जो मैं काट के पहले ही रखी थी। अब मैं टमाटर को कर लूँगी हल्का सा सॉफ्ट, ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो मैं टमाटर को कर लेती तो अच्छे से सॉफ्ट। सॉफ्ट करने के बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दी थी वन टेबल स्पून करीब दही। दही ऐड करने के बाद मैं इसको अच्छे से कर लेती मिक्स। मिक्स करने के बाद मैं ले ली थी कुकर। तो कुकर गर्म हो चुका था, मैं इसके अंदर ऐड कर दी थी तेल। तेल ऐड करने के बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दी थी दो मीडियम साइज़ के प्याज, और प्याज को मैं कर लूँगी हल्का ब्राउन। तो प्याज हल्के ब्राउन हो चुकी है। अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी मटन। मटन मैं ली थी पाँच सौ ग्राम, उसको मैंने अच्छे से साफ करके धो ली थी। फिर इसके अंदर ऐड कर दी थी मटन। मटन ऐड करने के बाद मैं इसके प्याज के साथ कर ली थी मिक्स। मिक्स करने के बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी वन टेबल स्पून करीब अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून के करीब मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी नमक। नमक ऐड करने के बाद ये दोनों को मैं अच्छे से कर लूँगी मिक्स। मिक्स करने के बाद मैं मसाले को अच्छे से भून लूँगी, ताकि जो अदरक लहसुन का पेस्ट है वो कच्चा ना रहे और गोश्त के साथ एकदम अच्छे से भुना जाए। ले ली थी दस बादाम, वन टीस्पून करीब खसखस, चार छोटी इलायची और जायफल, और वन टेबल स्पून करीब थी भुक्की धनिया, वन टेबल स्पून करीब थी भुकी लाल मिर्ची, वन टीस्पून हल्दी, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून करीब थी काली मिर्च का पाउडर। फिर मैं गोश्त के अंदर ऐड करती थी आधा गिलास पानी। उसके बाद मैं और मैं दही के साथ टमाटर को तो अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर देती हूँ सारे मसाले जो मैं आपको दिखाई थी, बुका मसाला। वो ऐड करने के बाद मैं इसके अंदर ऐड करती थी थोड़ा सा पानी। फिर मसाले को तो अच्छे तरीके से भून लेती ताकि मसाला ज़रा भी कच्चा ना रहे। और फिर उसके बाद गोश्त को मैं गला ली थी, गोश्त तो अच्छे से गल गया था। फिर इसके अंदर मैं ऐड कर दी थी गोश्त। गोश्त ऐड करने के बाद मैं फिर से मसाले को तकरीबन धीमी आंच पे भून लेती एकदम अच्छे तरीके से। मसाले को भूनते हुए तकरीबन मुझे दस मिनट हो चुका था। मसाला तो अच्छे तरीके से भुना चुका था। फिर इसके अंदर मैं ऐड कर दी हूँ बादाम और खसखस का पेस्ट जो हम पीस लिए थे, वो पीस वो मैं इसके अंदर ऐड कर दी हूँ। अब मैं इसको भी तकरीबन एक से दो मिनट के लिए धीमे आंच पे अच्छे से भून लूँगी गोश्त के साथ, ताकि अच्छे तरीके से हो जाए मिक्स। फिर गोश्त भुना चुका है। फिर मैं इसके अंदर ऐड कर दी थी वही गोश्त का पानी जिसमें हम गोश्त को गलाए थे। गोश्त का पानी ऐड करने के बाद मैं इसको धीमे आंच पे फिर से एकदम पकने के लिए रख दूंगी।
यहाँ पे मसाला एकदम अच्छे तरीके से भुना चुका है। गोश्त में एकदम गोश्त का जो पानी था वो एकदम सूख गया है। अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी ऊपर से पानी, तकरीबन आधा गिलास के करीब, और कोतमीर। ये ऐड करने के बाद मैं इसको धीमे आंच पे दो मिनट के लिए पका लूँगी। उसके बाद मैं गैस को कर लूँगी बंद और मेरा ये मटन मुगलाई अकबरी का सालन तैयार है। I hope आप लोगों को पसंद आई हो। अगर अच्छी लगी हो मेरी रेसिपी तो मेरे चैनल को like, share, comment and subscribe करना ना भूले। मिलती मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।